Hello everyone, welcome back. और आपने आई होप कि हम क्या करने वाले हैं, क्या पढ़ने में आ रहा है, vocabulary. अच्छा, तो ये हमारा कौन सा लेक्चर हुआ? ये लेक्चर नंबर टू है। तो आई होप कि आपने लेक्चर नंबर वन को रिवाइज किया हुआ है। आपने मुझसे ये तो पूछा ही नहीं कि vocabulary कहाँ से करा रहे हैं आप, तो हम vocabulary कहाँ से कर रहे हैं, तो ये बताएगा मुझे? यस, सही बोला आप लोगों ने, हम लोग vocabulary कर रहे हैं word power made easy. ये इंटायर बुक को हमने सॉल्व करने का एक दृढ़ निश्चय लिया हुआ है और उसी के निश्चय में हमारा ये हमारा कौन सा पार्ट है, ये हमारा सेकंड लेक्चर है। अच्छा, आप में से कौन बता रहा है मुझे कि हमने फर्स्ट लेक्चर में क्या पढ़ा था? हमने सेशन वन शुरू किया था और सेशन वन में हमने क्या शुरू किया था? मी फर्स्ट। सेशन वन में हमने क्या शुरू किया था? मी फर्स्ट। आप लोग को याद है मी फर्स्ट के सारे के सारे? कोई मुझे बता नहीं रहा है मी फर्स्ट के सारे के सारे वर्ड्स। जल्दी जल्दी बताइए, कमेंट सेक्शंस में आपको सारे वर्ड्स लिखने हैं। चलिए एक बार ना हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं, एक बार हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। पहला शब्द क्या था हमारा? पहला शब्द था हमारा एटीट्यूड। क्या था? एटीट्यूड। एटीट्यूड का मतलब क्या था? एटीट्यूड का मतलब क्या था? दृष्टिकोण। Very good. फिर हमने एक वर्ड सीखा था सेल्फिशनेस और सेल्फिश में डिफरेंस। क्या था सेल्फिशनेस? सेल्फिशनेस हमारा नाउन था, दैट मीन्स स्वार्थ भाव। और सेल्फिश क्या था हमारा? सेल्फिश हमारा एडजेक्टिव है, यानी कि किसी का बिहेवियर कैसा होता है? सेल्फिश होता है, स्वार्थ। अच्छा, और हमने एक फ्रेज भी सीखा था। फ्रेज क्या था? Yes, absolutely right, dog eat dog. कौन सी सिचुएशन में हम इस फ्रेज को यूज करते हैं? ऐसी सिचुएशन में जहाँ पे कंपटीशन बहुत हाई है और हम अपने फायदे के लिए किसी को भी नुकसान पहुंचाया जा सकता है, ऐसी सिचुएशन में हम डॉग ईट डॉग फ्रेज को यूज करते हैं। और क्या था, जल्दी बताइए? ग्रीड। ग्रीड का मतलब क्या था? लालच। आप लोग रिवाइज कर रहे हैं ना मेरे साथ में? एक वर्ड था रूथलेस। रूथलेस, रूथ का मतलब, रूथलेस का क्या था? वैसा इंसान जो कैसा है, क्रूल है, हार्ड है, हार्श है, और कैसा है, निर्मम है। कैसा है? मर्सीलेस है, जिसके अंदर मर्सी यानी कि दया भावना नहीं है। ये हमने पढ़े थे। ओके, अगर कोई और शब्द जो मिस हो गया है उसको आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे और सारे के सारे शब्दों को आप लोग एक एक सेंटेंस के साथ में बताएंगे। ठीक है, अब हम लोग सेशन वन का ही, सेशन वन, सेशन वन का <clears throat> <coughs> सेशन वन का हम लोग सेकंड वाला पार्ट कर रहे हैं। सेशन वन में हमारा ये सेकंड है, सेकंड है ये हमारा सेशन वन में। उसमें हमने पढ़ा था मी फर्स्ट, और वो वर्ड क्या था आपका, वो वर्ड था, वर्ड था आपका egoist. क्या था वर्ड? egoist. और अभी हम क्या पढ़ने वाले हैं? अभी हम पढ़ने वाले हैं egotist. जब ये वीडियो खत्म होगी तो मैं इन दोनों का डिफरेंस भी बताऊंगी। ओके, आप लोग को पता है हमने फर्स्ट पार्ट में ही पढ़ा था, कैसे पढ़ा था वही प्रोसीजर फॉलो करेंगे। क्या प्रोसीजर है? पहले जितनी भी इसके हार्ड वर्ड मुझे लगे कि आपको वो डिफिकल्टी हो सकती है, उसकी एक हमने पूरी की पूरी लिस्ट बनाई हुई है, वो हम डिस्कस करेंगे, उनको समझेंगे। उसके बाद में फिर हम फिर से इस पैरा पे आएंगे और इसे रीड करेंगे। आइए शुरू करते हैं। तो जैसे कि फर्स्ट वर्ड है हमारा कंसीट। इसको, इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है? नाउन। इसका मतलब क्या होता है? अहंकार, घमंड। That means अपने ही ऊपर, अपने ऊपर हमें, अपने ऊपर हमें क्या है, अपनी ही चीज़ों के ऊपर हमें क्या है, बहुत ज़्यादा प्राइड है। किसी इंसान को अपनी ही काबिलियत पे बहुत ज़्यादा गर्व होना, घमंड होना, उस इंसान को हम क्या बोलेंगे? कंसीट। कंसीट मतलब too much pride in yourself and your abilities. अपनी एबिलिटीज के ऊपर बहुत ज़्यादा ही घमंड होना, उसको कंसीट कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एमोरस। एमोरस का क्या पार्ट्स ऑफ स्पीच है? एडजेक्टिव। इसका मतलब क्या होता है? एक्चुअली में इसका मतलब होता है you have romantic feeling for someone. ठीक है, रोमांटिक फीलिंग होना किसी के लिए। पढ़ते हैं एक बार, सोइंग स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स, आपको किसी के लिए स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स हैं, आप आर्डेंट हैं, आप पैशनेट हैं। हो सकता है ये दो शब्द आपने सुने होंगे, ये वाला तो आपने शायद सुना ही होगा। पैशनेट होना, आप किसी के लिए एकदम पागल हैं, पैशनेट हैं। अब इस शब्द को हम सिर्फ किसी इंसान के लिए नहीं, आप अपनी लाइफ में कोई आपका एम है, आप उसके लिए पैशनेट हैं, डिटरमाइंड हैं। लेकिन एमरस का मतलब क्या होता है? किसी के लिए रोमांटिक फीलिंग्स होना, romantic feelings for someone. You have strong feeling for someone, you are ardent, you are passionate, and that is the amorous. That means Hindi में पढ़ सकते हैं प्रेम संबंधी। ठीक है। कॉन्क्वेस्ट, कॉन्क्वेस्ट का मतलब क्या होता है आपको शायद पता होगा, जीत, कॉन्कर करना, जीतना किसी चीज को। That means जीत या विजय, पार्ट्स ऑफ स्पीच होता है इसका noun. An act of conquering something, किसी चीज को क्या करना, कॉन्कर करना, यानी कि उसको जीत लेना।
फिर उसके बाद में अगला शब्द है हमारा प्रैक्टिकली। आई एम श्योर आपने ये वर्ड हजार बार सुना होगा, लेकिन आपको क्या है कि आता है, लेकिन जब समझाने की बारी आती है तब नहीं हम समझा पाते हैं, इसीलिए मैंने इस शब्द को भी चुना है प्रैक्टिकली। प्रैक्टिकली का पार्ट ऑफ स्पीच है एडवर्ब। इसका मतलब क्या होता है? लगभग, करीब करीब। जब आप पढ़ेंगे तो आप इसे और ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे। अभी आप समझिए, इन अ रियलिस्टिक और इन अ रियलिस्टिक्स और सेंसिबल वे और ऑलमोस्ट, मतलब करीब करीब। प्रैक्टिकली मैं मतलब ऑलमोस्ट मेरा काम हो गया है, हाँ, प्रैक्टिकली रियलिस्टिक वे में। बोस्टफुल, ये इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये एगो, egotist के लिए, egotist के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है बोस्टफुल। बोस्टफुल का पार्ट्स ऑफ स्पीच है एडजेक्टिव, क्योंकि यह किसी इंसान की क्वालिटीज के बारे में बताता है, इसलिए यह है एडजेक्टिव। आप पढ़ सकते हैं सेखीबाज या डींगे मारना। आई एम श्योर आपका कोई दोस्त होगा या आप भी हो सकते हैं जो आप बात होती है इतनी सी और बता रहे हैं इतनी ज़्यादा, हुआ था इतना सा और आपने पूरा रामायण सुना दिया, पूरी कहानी आपने सुना दी जितने की रिक्वायर्ड नहीं थी। आप कैसे हुए? बोस्टफुल हुए। एक यूज्ड अबाउट अ पर्सन और थिंग, किसी इंसान या किसी चीज़ के बारे में होता है जो अपनी ही काबिलियत पे बहुत ज़्यादा घमंड करता है, या ब्रैगिंग, ये एक वर्ड होता है ब्रैग, ब्रैगिंग, ब्रैग, इसका मतलब क्या होता है? फेंकना, हाँ, बड़ी बड़ी बातें बोलना जितनी थी भी नहीं। फिर हमारा नेक्स्ट वर्ड है मोनोटोनस। क्या वर्ड है? मोनोटोनस। मोनोटोनस का मतलब क्या होता है? मोनोटोनस का मतलब होता है एक ही चीज बार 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 होते जा रही है ना, रिपीट सेम चीज हो रही है। अब एक बात बताइए, कोई आपकी, आपकी लाइफ है, आप अब कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, आपको सुबह उठ के पढ़ना है, कोचिंग जाना है, अपना काम करना है, फिर पढ़ना है, रिजल्ट देखना है, नोटिफिकेशन देखना है। आप स्कूल जाते हैं, स्कूल, स्कूल होमवर्क, यही सब चल रहा है ना ज़िंदगी में। ज़िंदगी कैसी हो गई है? मोनोटोनस हो गई है। कैसी हो गई है? मोनोटोनस हो गई है। पार्ट्स ऑफ स्पीच है एडजेक्टिव, दैट मीन्स परिवर्तन रहित, कोई भी चेंज आ ही नहीं रहा है, और जब कुछ चेंज ही नहीं आएगा तो ज़िंदगी उबाऊ हो जाएगी, नीरस हो जाएगी, है ना। मीनिंग इंग्लिश में समझते हैं, नेवर चेंजिंग। अगर परिवर्तन ही नहीं हो रहा है इसीलिए वो चीज़ क्या बन गई है, अब बोरिंग बन गई है। आपको पता है कोई बात है, जब हम शुरू शुरू में उसको सुनते हैं तो मज़ा लगता है। एक जोक आपने एक बार सुना, आप ज़रूर बहुत ज़्यादा हंसेंगे, दोबारा सुने तो शायद आप फिर भी हंस देंगे। अब आप सोचिए सेम जोक आप बार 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 सुन रहे हैं, अब क्या उसको आप हंस पाएंगे? तो वो क्या हो रहा है, नेवर चेंजिंग। आप नेवर क्या हो गई, अब वो जोक भी बोर हो गया है जो कि पहली बार में बड़ा फनी लगा था।
मोनोटोनस, नीरस, कोई रस ही नहीं है जिंदगी में, जिंदगी नीरस हो गई है। कितनों की जिंदगी नीरस हो गई है जरा जरा बताइएगा कमेंट में, कितनों की जिंदगी नीरस हो गई है, हम भी तो जाने। अब हमारा नेक्स्ट शब्द क्या है, क्या है ये वाला नेक्स्ट शब्द? एड नोजियम। इसका मतलब क्या होता है, इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच है एडवर्ब। इसका मतलब होता है कि कोई बात इतनी ज़्यादा ज़्यादा बार रिपीट हो गई है कि अब बात से आपको नफरत होने लगी है। क्या होने लगी है? घृणा होने लगी है। देखिए, डज और से इट अगेन, एक ही बात को बार बार करना या कहना जब तक वो बात क्या ना बन जाए, बोरिंग ना बन जाए और पर अनोइंग, अनोय करना मतलब परेशान करना, अनोय करना मतलब परेशान करना, अनोय का मतलब क्या होता है? परेशान। अब आप एक ही बात देखिए, अगर आप अपने घर में एक ही काम को बार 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 करे जा रहे हैं, आपके पेरेंट्स सब परेशान हो गए हैं आपसे, अनोय हो चुके हैं वो, अब वो उनको गुस्सा आ रहा है। एड नोजियम, कोई बात इतनी ज़्यादा करना या कहना कि अब वो एक लिमिट क्रॉस कर रही है, वो बोरिंग हो गई है और एनोइंग हो गई है। अब हमारा फाइनल वर्ड आता है ईगो, ईगोटिस्ट। इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच है नाउन। इसका मतलब होता है ईगोसेंट्रिक, घमंडी और अहंकारी। एक बात बताइए, आप अगर दो दोस्त हैं, बात तो आप दोनों को करनी थी, लेकिन आपका दोस्त ही बोले जा रहा है, बोले जा रहा है, अपने बारे में ही बताए जा रहा है, आपकी सुन ही नहीं रहा है। भाई मैंने जॉब ले ली, मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, अपनी ही बातों को बताए जा रहा है, अहंकार हो गया है। घम, a person who is excessively, मतलब हद से ज़्यादा, एक्सेस हो जाना मतलब हद से ज़्यादा अपने आप में ही घमंडी हो गया है। हमने देखो यह वाला शब्द अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था ना, कंसीटेड मतलब घमंडी हो जाना, और एब्जॉर्ब्ड इन देमसेल्फ इन, और, और क्या है वो सेल्फ सीकर है, और क्या है वो शो ऑफ है। बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जिनके पास होता तो कुछ नहीं है, दिखाने के लिए सब कर रहे हैं, आता कुछ नहीं है लेकिन दिखाने के लिए बताए जा रहे हैं कि अरे हमने ये भी पढ़ा था, हमने वो भी पढ़ा था, आता नहीं है भाई को कुछ भी, लेकिन फिर भी डिस्कस कर रहा है। क्या है? शो ऑफ है। अपने आप में ही इतना ज़्यादा एब्जॉर्ब्ड है कि उसको लगता है कि उसको ही सब आता है, सामने वाले को तो कुछ आता ही नहीं है। आई होप अब आपको ये सारे, ये सारे के सारे वर्ड समझ में आ गए हैं। अगर समझ में आ गए हैं तो ये वाला पैरा आपको जरूर अब समझ में आ जाएगा।
अब हम लोग ये वाला पैरा रीड करना शुरू करते हैं। अब यहाँ पे क्या लिखा है? यहाँ लिखा है द हाइट ऑफ कंसीट, मतलब एक घमंड की भी एक हद होती है, है ना। नाउ लेट्स सी, अब देखते हैं। हैव यू हियर्ड, अब ये जो है ये इंसान के बारे में बात हो रही है, वो ऐसा बोलता है, have you heard about all the money I am making. अगर मान लीजिए आप अपने आप को ना कंसीडर कीजिए कि ऐसी सिचुएशन में आप हैं और आपका दोस्त है, आप अपने दोस्त के पास गए और वो अपनी ही बोले जा रहा है, अब वो बोल रहा है have you heard about all the money I am making. Hear मतलब सुनना, हियर यहाँ पे और वर्ब की सेकंड फॉर्म है, कह रहा है हैव यू, वर्ब की थर्ड फॉर्म है, सेकंड कैसे हो सकती है, वर्ब की थर्ड फॉर्म है। क्यों थर्ड फॉर्म है? क्योंकि यहाँ पे हैव है हमारा, देखो ग्रामर भी हम इसी से सीख सकते हैं, ये हमारा हैव है और यहाँ पे अगर वर्ब आई है तो हैव के बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, तो ये हमारी वर्ब की थर्ड फॉर्म है। हियर मतलब सुनना, have you heard about all the money I am making, क्या तुमने सुना कि मैं कितने पैसे कमा रहा हूँ? वो आपको इनडायरेक्टली बताना चाह रहा है कि उसकी कितनी हाई सैलरी है। Did I tell you about my latest amorous conquest, मतलब वो किसी को पसंद करता था और अब फाइनली वो इंसान उसके साथ है, उसने उसको जीत लिया, वो बता रहा है आपको। Let me give you my opinion, आप कोई बात कर रहे थे और वो कह रहा है कि मैं तुम्हें अपनी सलाह देता हूँ। ओपिनियन मतलब सलाह, ओपिनियन मतलब सलाह। मैं जानता हूँ, आई नो, मैं जानता हूँ, क्यों? क्योंकि आई एम एन एक्सपर्ट। मैं क्या हूँ? मैं तो एक्सपर्ट हूँ, मुझे तो सब आता है। एट प्रैक्टिकली एवरीथिंग। अब आप यहाँ पर रिलेट कर पा रहे हैं, प्रैक्टिकली का मैंने आपको मतलब बताया था ऑलमोस्ट। क्या मतलब बताया था? ऑलमोस्ट, यानी कि मैं ऑलमोस्ट सब चीज़ों के बारे में जानता हूँ क्योंकि मैं तो एक्सपर्ट हूँ। यू आर बोस्टफुल, अब ये शब्द समझ में आया? बोस्टफुल मतलब बड़ी बड़ी बातें बोलना। यू आर बोस्टफुल, आप उस हद तक बोस्टफुल हैं कि अब आपकी बातें अबनॉक्शियस हो गई हैं। अब आपकी बातें कैसी हो गई हैं? अनप्लेजेंट हो गई हैं। अबनॉक्शियस मतलब, इसका मतलब क्या होता है अबनॉक्शियस का? अबनॉक्शियस का मतलब होता है अनप्लेजेंट। क्या मतलब होता है इसका? अनप्लेजेंट। कैसा हो जाना? बातें एकदम खराब हो जाना। You have only one string to your conversational वो, आपकी बात करने के उसमें सिर्फ एक ही बात है और वो है नेमनी योरसेल्फ, यानी कि अपने आप के बारे में ही आप बात करे जा रहे हैं। And on it you play a number of monotonous variations.
आई होप आपको मोनोटोनस शब्द समझ में आ गया। मोनोटोनस का मतलब था नेवर चेंजिंग। मोनो का मतलब होता है सिंगल, मोनो का मतलब होता है सिंगल और टोनस का मतलब टोन। तो एक सिंगल टोन मैंने बताया था ना, नेवर चेंजिंग, इसलिए बोरिंग हो गया है। मोनोटोनस वेरिएशंस, अगर आपकी बातों में ना बदलाव भी आ रहा है, चेंज भी हो रहा है, तो वो आप ले दे के अपनी ही बात घुसा दे रहे हैं। व्हाट यू थिंक, आप what you think, what you have done, how good you are and how you would solve the problem of the world, that is, आप सिर्फ ये बात करेंगे। अगर आपकी बातों में बदलाव आएगा तो भी आप क्या करेंगे, आप क्या सोचते हैं, थिंक मतलब सोचना, व्हाट यू हैव डन, आप ऑलरेडी क्या क्या कर चुके हैं, हाउ गुड यू आर, कितने अच्छे हैं आप, कितने एक्सपर्ट हैं आप, और आप कैसे, how you would solve the problem of the world and आप कैसे इस दुनिया की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहे हैं या कर देंगे। और अब आपकी बातें कहाँ पहुँच चुकी हैं, नोजियम तक पहुँच चुकी है, यानी कि अब आपकी बातें अनोइंग होने चल लग गई हैं, अब आपकी बातें बोरिंग होने लगी हैं, अब आपकी बातों को सुन के बहुत गुस्सा आने लगा है। तो फिर आप कौन हो गए? आप हो गए ईगोटिस्ट। आप कौन हुए? ईगोटिस्ट। इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है? नाउन है। समझ में आया? नहीं आया? क्यों नहीं आया? आना चाहिए था। नहीं आया तो रिपीट किया जाएगा भाई आपके लिए। चलिए दो मिनट में जल्दी से रिपीट करते हैं। पहला है कंसीट का मतलब अहंकार या घमंड, अपने आप में ही बहुत ज़्यादा अहंकार होना, घमंड होना अपने आप में ही। एमरस का मतलब होता है किसी के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स होना, आप उसके लिए पैशनेट हैं, you want that thing. Romantic feelings के लिए हम एमरस का यूज़ करते हैं। और कॉन्क्वेस्ट का मतलब होता है जीतना, कॉन्क्वेस्ट का मतलब होता है जीतना, विजय। प्रैक्टिकली का मतलब होता है लगभग, यानी कि आप ऑलमोस्ट हर एक चीज में बात कर रहे हैं, ऑलमोस्ट रियलिस्टिक वे में। बोस्टफुल का मतलब होता है सेखीबाज, यानी कि वो इंसान क्या कर रहा है, ब्रैक कर रहा है, बड़ी बड़ी फेंक रहा है, बड़ी बड़ी बातें बोल रहा है। फिर नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट वर्ड होता है हमारा परिवर्तन। नेक्स्ट वर्ड क्या है हमारा? मोनोटोनस। मोनो मतलब सिंगल, मोनो मतलब वन, मोनो मतलब सिंगल और टोनस मतलब टोन। तो सिंगल टोन चले जा रही है जिंदगी की, यानी जिंदगी कैसी हो गई है, परिवर्तन रहित हो गई है, उबाऊ हो गई है, नीरस हो गई है, नेवर चेंजिंग हो गई है। अगर कोई चीज़ बदले ही ना तो वो बहुत बकवास हो जाती है।
एडनोजियम, एडनोजियम का मतलब होता है आप कोई चीज़ को करना या बार-बार कहना कि अब वो चीज़ से आप बोरिंग हो गई है और अब आप उस चीज़ से परेशान हो गए हैं। आपकी, आपकी पर्सनालिटी कैसी है? आपकी पर्सनालिटी ईगोटिस्ट है। समझ में आया? ईगोटिस्ट मतलब आप ईगोसेंट्रिक हैं। और एक वर्ड है यहाँ पे ईगो। ईगो का मतलब पता है आपको? यस, ईगो का मतलब होता है आई। और आपने एक चीज़ देखी होगी, अगर हम दो शब्दों की मैं बात करूं, एक है आपका, अभी हमने सीखा पुरानी वाली क्लास में egoist के बारे में, और एक हमने सीखा है ईगोटिस्ट के बारे में। इन दोनों में ही ईगो ईगो आ रहा है। ईगो का मतलब होता है आई, ईगो का मतलब क्या होता है? आई। इतना समझ में आया? अच्छा, अब दोबारा पैरा की तरफ चलते हैं ताकि मैं एक बार फिर से आपको बोलूं कि क्या चीज़ आपको नहीं समझ आई है। घमंड की भी एक सीमा है। क्या सीमा है वो भी ये इंसान पार कर चुके हैं। क्या कर चुके हैं ये इंसान? बात कर रहे हैं, क्या तुमने सुना मैंने कितने पैसे कमा लिए, क्या तुमने मेरी अभी आ, किसी चीज़ को पसंद करते थे उसको मैंने पा लिया, उस चीज़ के बारे में सुना। आपको कोई प्रॉब्लम है तो कह रहे हैं भाई साहब कि चलो मैं ही अपनी ओपिनियन देता हूँ। क्यों? क्योंकि मैं एक्सपर्ट हूँ हर एक चीज़ में, ऑलमोस्ट मैं सब जानता हूँ। आप इतने ज़्यादा फेंक रहे हैं, आप इतने ज़्यादा बोस्टफुल हैं कि अब आपकी बात कैसी होने लगी है, अब नॉक्शियस होने लगी है, अनप्लेजेंट होने लगी है। आपकी बात में सिर्फ एक ही चीज़ है और वो है सिर्फ आप। एंड you, अगर आप नम, अगर आपकी बात में बदलाव भी आता है, वेरिएशंस भी आते हैं, वो भी मोनोटोनस होते हैं। दैट मीन्स आप यहाँ पे भी सिर्फ अपने बारे में ही बात करेंगे। Monotonous means without any change. आप अपने बारे में बात करें ना, आप क्या सोचते हैं, आपने क्या कर दिया, आप कितने अच्छे हैं और आप किस प्रकार इस दुनिया की प्रॉब्लम को सॉल्व कर देंगे। अब आपकी बात कैसी हो गई है, एड नोजियम हो गई है। एड नोजियम मतलब अब आपकी बात कैसी हो गई है, बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग हो गई है। तो आपकी पर्सनैलिटी कैसी हुई, आपकी पर्सनैलिटी हुई ईगोटिस्ट। समझ रहे हैं, ईगोटिस्ट हुई। आप अब, अब आप रिलेट कर पा रहे हैं। तो इस तरीके से हमने ये चीज़ों को समझा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आपको वर्ड लेती हूँ फटाफट से, egoist का डिफरेंस और ईगोटिस्ट का डिफरेंस। egoist को हम बोलेंगे कि ये कंप्लीटली सेल्फिश होता है, ठीक है। ये हम नहीं कह सकते कि ये एंटायरली सेल्फिश होता है। ये क्या होता है आपका, ये होता है आपका बोस्टफुल। क्या होता है ये, बोस्टफुल होता है। ये सेल्फिश होता है, ये आपका रूथलेस होता है, इसकी ग्रीड बहुत ज़्यादा होती है, ये ग्रीडी होता है।
ये कैसा होता है? ये ग्रीडी होता है और ये हमारा बोस्टफुल होता है, मोनोटोनस बातें करता है। कैसी बातें करता है? मोनोटोनस। दोनों में अंतर समझ में आ रहा है? आई होप अब आप इन चीज़ों को समझ पा रहे हैं। अब आप एक बात मेरे को बताइए, अगर हमें सिर्फ ये शब्द सीखना होता तो मेरा फोकस सिर्फ ईगोटिस्ट पे होता। मैं आपको बता देती ईगोटिस्ट वो इंसान होता है जो सिर्फ अपने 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 बारे में बात करता है, अपनी ही बोलता रहता है, बदलाव भी आएगा तो अपनी ही बातों में ले आएगा। वही हुआ। लेकिन क्या उससे कितना फ़ायदा होता हमारी vocab को? अभी आपने इसमें कितने सारे शब्द सीखे। पहला शब्द तो सबसे ऊपर ही छिपा हुआ है इसमें, यही है आपका। ये सीखा, इनके पार्ट्स ऑफ स्पीच सीखे और आपने कितने सारे शब्दों के मीनिंग यहाँ पे सीखे। अब मैं आपसे एक बात बोलना चाहती हूँ, क्या हम जो पढ़ रहे हैं सिर्फ अपने एग्ज़ाम को पास करने के लिए पढ़ रहे हैं क्या? क्या आपको सिर्फ इसलिए पढ़ना है क्योंकि आपको एग्ज़ाम क्लियर करना है? क्या आपको इंग्लिश सीखने का सिर्फ इतना ही मकसद है कि एग्ज़ाम पास हो जाए बस, बाकी नहीं है काम? बिल्कुल काम है। vocabulary एक ऐसी चीज़ है, अगर आप इसे आज सीख रहे हैं तो लाइफ लॉन्ग आपके साथ रहने वाली है। और अगर कोई चीज़ आपके साथ ज़िंदगी भर रहने वाली है तो उसको सीखने में दिक्कतें भी आएंगी, लेकिन दिक्कतों का सामना तो आपको करना ही पड़ेगा। रेगुलर रहना ही सबसे बड़ी दिक्कत है। सीखना चाहते हैं, रेगुलर रहना होगा। मेरे लिए नहीं, अपने लिए। फ्यूचर के लिए आप कर रहे हैं, ज़िंदगी भर के लिए आप अपने इनको ऐड कर रहे हैं। जॉब लग गई, स्कूल पास कर दिए, ऐसा नहीं है ये चला जाएगा कहीं हट जाएगा, यहाँ भेजे में पूरे ज़िंदगी भर रहने वाला है। ध्यान से पढ़िए, सीखते रहिए। दिक्कत आ रही है कमेंट सेक्शन में पूछिए। अब आपको करना क्या है, होमवर्क क्या है आपका, सारे शब्दों को पुरानी वाली वीडियो का भी और इस वाली वीडियो के भी सारे वर्ड्स को आपको कमेंट सेक्शन में विद देयर मीनिंग आपको लिखने हैं। पुराने वालों को आपको उनके सेंटेंसेस बनाने हैं, वो वाले शब्द आपको सेंटेंसेस में बताने हैं और आज की वीडियो के शब्द सिर्फ आपको मीनिंग के साथ बताने हैं। पार्ट्स ऑफ स्पीच को भी ऐड करना है। इतना क्लियर हुआ? मेरी बात पे अगर आप विश्वास कर रहे हैं तो ये वीडियो, अगर आपने ये वीडियो नहीं, ये बुक की सीरीज़ आपने साथ में ख़त्म कर ली, आपको कभी और कोई बुक को ग्रामर vocab के लिए तो पक्का नहीं खोलना पड़ेगा।
लेकिन कंप्लीट बुक, यानी जितने भी मैं यहाँ पे सेशंस लेके आऊँगी आपको सबको पूरे ध्यान से देखना है, मेरे लिए नहीं अपने लिए। Okay, that's it for today. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, हेल्दी रहिए। Thank you so much. Video को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर तो डेफिनेटली करना है। इतनी अच्छी चीज़ मिल रही है, सिर्फ अपने तक थोड़ी रखनी है। कौन सा वाला पर्सन बनेंगे अगर आप अपने तक रखेंगे? यस, ईगोटिस्ट की egoist. कमेंट सेक्शन में बताइए कि अगर आप अपने तक वीडियो को रखेंगे और शेयर नहीं करेंगे तो आप ईगोटिस्ट हैं कि egoist हैं? इन दोनों का डिफरेंस आप मुझे बताइए, आप कौन से वाले बन रहे हैं। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।